नमस्कार, आप देख रहे हैं the angle, मैं हूं आपके साथ दीपाली माथुर। राजस्थान विधानसभा की दो सीटों पर होने वाले उपचुनावों के लिए इसी महीने घोषणा हो सकती है। निर्वाचन आयोग जल्द ही तारीखों का ऐलान करेगा। वहीं इस संभावना को देखते हुए कांग्रेस और भाजपा के टिकट दावेदार भी सक्रिय हो गए हैं। वे अपने आकाओं से मिलकर टिकट के लिए पैरवी करने लग गए हैं। वहीं कांग्रेस ने तो इसे लेकर समन्वय समिति का गठन भी कर लिया है और जल्द ही इसके लिए बैठक बुलाई जाएगी। इन दो सीटों पर होंगे चुनाव। प्रदेश में वल्लभ नगर और धरियावाद सीटों पर उपचुनाव होना है। इन दोनों सीटों के विधायकों का निधन हो चुका है। वल्लभ नगर में कांग्रेस के गजेन्द्र शक्तावत और धरियावाद में भाजपा के गौतमलाल मीणा चुनाव जीते थे। इनके निधन के बाद अब यहां उपचुनाव कराए जाएंगे। टिकट के लिए इनकी दावेदारी। कांग्रेस में वल्लभ नगर से जीते विधायक गजेन्द्र शक्तावत कांग्रेस के वरिष्ठ नेता रहे गुलाब सिंह शक्तावत के पुत्र थे। वे यहां से दूसरी बार विधायक बने थे। अब उनके निधन के बाद उनकी पत्नी प्रीति शक्तावत टिकट मांग रही है। वहीं गजेंद्र सिंह के बड़े भाई देवेंद्र सिंह शक्तावत भी टिकट के दावेदार हैं। इसके अलावा इनके ही परिवार में गजेंद्र सिंह के भांजे राजसिंह झाला, शक्तावत के भाई कुबेर सिंह चावड़ा भी अपनी अपनी दावेदारी रख रहे हैं। वहीं उद्योगपति भीमसिंह चूंडावत, पूर्व सरपंच हुंकारलाल मेनारिया भी टिकट को लेकर दावेदारी कर रहे हैं। टल गया था वल्लभ नगर का चुनाव। वल्लभ नगर सीट का चुनाव भी पहले तीन सीटों पर उपचुनाव के साथ ही कराया जाना था, लेकिन निर्वाचन विभाग ने इसका चुनाव कार्यक्रम जारी नहीं किया था। इसके बाद राजसमंद, सुजानगढ और सहाडा के चुनाव करा लिए गए थे। वल्लभ नगर सीट को लेकर भाजपा में झगड़ा। वल्लभ नगर सीट पर भाजपा पिछले चुनाव में तीसरे स्थान पर रही थी। कांग्रेस ने भाजपा के बागी और जनता सेना के रणधीर सिंह को करीब तीन हजार से ज्यादा वोट से हराया था। जनता सेना के रणधीर सिंह वापस चुनाव लड़ने की तैयारी में है। प्रतिपक्ष के नेता गुलाब चंद कटारिया के चलते रणधीर सिंह को भाजपा का टिकट नहीं मिला था। इस बार भी कटारिया ने पहले ही बयान दे दिया कि रणधीर सिंह को टिकट नहीं लेने देंगे। धरियावाद में परिवार के उम्मीदवार की संभावना। भाजपा विधायक गौतमलाल मीणा के निधन के बाद इस सीट पर भाजपा उनके परिवार में से किसी को टिकट देने पर विचार कर रही है, ताकि जनता की सहानुभूति का कार्ड ले सके। कांग्रेस अपने पुराने उम्मीदवार नगराज मीणा को ही टिकट दे सकती है। मीणा अभी हाल ही में जयपुर आकर कई नेताओं से मिलकर गए हैं। विधानसभा की तीन सीटों पर हुए उपचुनाव में जीते प्रत्याशी दिवंगत विधायकों के परिवार से ही थे। इनमें दो सीटों मनोज मेघवाल, गायत्री देवी कांग्रेस और दीप्ति माहेश्वरी भाजपा की टिकट पर चुनाव जीते थे। सुजानगढ सीट से जीते मनोज कुमार दिवंगत विधायक मास्टर भंवरलाल मेघवाल के पुत्र हैं। सहाडा सीट से जीती गायत्री देवी इसी सीट से दिवंगत विधायक कैलाश त्रिवेदी की पत्नी व राजसमंद सीट से जीती दीप्ति माहेश्वरी दिवंगत विधायक किरण माहेश्वरी की पुत्री है। भंवरलाल मेघवाल, कैलाश त्रिवेदी व किरण माहेश्वरी का निधन होने के कारण ही उक्त सीटें खाली हुई थी। ऐसे में अब वापस यही कार्ड चलने की संभावना है।